गुल्जार जी जो किसी भी पढ़ चाय के मुताज नहीं है आज उनके जनम दिन पे पता नहीं क्यूं कुछ कहने का मन किया कि उनके कुछ नजमों को बटोर कर आपके लिए पेश करूँ उनकों ने ये किवल शायरियान नहीं कहीं है लोगों के मन को चुआ है हर पहलों को बहुत ही खुब सूर्थी से पेश किया है ऐसा नहीं है कि उनमें उनके और अभी भी हमारे बीच हैं जिनके बराबर का कोई हो नहीं सकता ये मेरी अपनी राय है बहुत शायर हैं इनसे भी अच्छे अच्छे शायर हैं लेकिन अपनी अपनी अलग अलग पसंद होती है तो मेरे हिसाब से इनके जैसा खुबसूर्थी से अपनी बात को कह पाना बहुत ही मुश्किल है इन्हों ने अपने तकलीफ, अपने दुख, अपने जख्मों को इतनी खुबसूर्थी से रखा हर रोज चुक्के से निकल आते हैं नयपत्ते पाईशों की तरजों में क्यों पज़ड नहीं होते जिन्दगी ये तेरी खरोजे हैं मुझे या फिर तुम मुझे तरासने की कोशिश में है यूं तो एजिन्दगी तेरे सपर से सिकायदे बहुत थी मगर दर्ज अदर्ज कराने पहुँचे तो वहाँ पे कदारे बहुत थी अब गैर तो नहीं कोई बैर तो नहीं दुस्मन जीए मेरा हो भी कोई गैर तो नहीं मेरी खमोसी में सनाता भी है शोर भी है तुने देखा हे नहीं आखों में कुछ और भी है जिसका भी चेहरा छीला अंदर से कोई और निकला मासूम सा खुपूतर नाचा तो मूर निकला कब आ रहे हो मुलाकात के लिए मैंने चांद रोका है एक रात के लिए दीख कर दर्द किसी और का जो आहां दिड़ से निकल जाती है पस इतनी सी बात तो आदमी को इनसान बनाती है लब जब बरसते हैं बनकर भूदे मौसम कोई भी हो एक पुराना मौसम लाटा याद घरी पुरवाई भी ऐसा तो कम ही होता है तो भी हो थनहाई भी शुक्रिया जिन्दगी मुझ मजपूर बनाने के लिए सूनने तक गिर कर फिर मस्पूर बनाने के लिए कौन कहता है कि दुनिया किलो मीटर में ना पी जाती है उससे मिलने में भी उम्र कुज़र जाती है नहीं रहूंगा मैं तब भी रहूंगा तुम्हारी पलको तले लहरते नमी के कत्रे में उल्जा उल्जा तुमको बेहतर बनाने की कोशिश में तुझे ही वक्त नहीं दे पा रहे हैं माप करना या जिन्दगी तुझे ही नहीं जी पा रहे हैं चक्कर देखिए कभी तनहाई तुमने मैंने देखिए बड़ी इमानदार लगती है तकलीब खुदी कम हो गई जब अपनों से उम्मीद कम हो गई कौन कहता है कि हम जूट नहीं बोलते एक बार घ्यर प्रियत पूश्च कर तो देखिए बुच जाएंगी सारी आवाजे यादे यादे रह जाएंगी तस्वीर बचे की आँखों में और बाते बाते सब बह जाएंगी अक्सर बही दिये हाथों को जला देते हैं जिनकों हम हवा से बचा रहे होते हैं जिन्दगी ये तेरी खरोचे है मुझे या फिर मुझे तराशने की कोशिश में है बच्पन से भरी दुपहरी में ना पाते थे पूरा मुहनना जब से डिग्रियां समझ में आई पाउजनने लगे ख्वाइशे तो आज भी पागावत करना चाहती हैं मगर सीख लिया मैंने हर बात को सीरे में दफन करना ए उम्र अगर दम है तो कर दे इतनी सी खता बच्पन तो छीन लिया बच्पना छीन कर बता हम ने अकसर तुम्हारी राहों में रुक कर अपना ही इंतजार किया मैं कभी सिग्रेट पीता नहीं मगर हर आने वाले से पूछ लेता हूँ कि माचिस है बहुत कुछ है जिसे फूख देना चाहता हूँ थम के रह जाती है जिन्दी जब जम के बरस्ती है पुरानी यादे उम्र जाया कर दी लोगों ने औरों के वजूद में निकालते निकालते इतना खुद को तराशा होता तो फरिष्टा बन जाते कवार है वो मुलाकाद के लिए मैंने चांद रोका है एक रात के लिए ये माना इस दोरान कुछ साल बेदे के फिर भी आँखों में चेहरा तुम्हारा समय हुए है किताबों पे धूल जम जाने से कहानी का हम बदलती है तेरे शहर में बहुत तो जाता रास्ते में दरिया पड़ते हैं फुल सब तुने जला दिये तारीफ अपने आप से करना फिजूल है खुश्बू बता देती है कौन सा फूल है पलक से पाने गिरा है तो उसे गिरने दो कोई पुरानी तमन्ना पिगल रही होगी पूलने की कोशिश करते हो आखे इतना क्यों सहते हो डूब रहे हो और बहते हो दरिया किनारे क्यों रहते हो मैं तो चाहता हूँ हमेशा मासूम बने रहना ये जो जिन्दगी है समझदार किये जाती है क्या पता कब कहा मारेगी बस की मैं जिन्दगी से डड़ता हूँ मौत क्या एक बार मारेगी कभी तो चौक कर देखे कोई हमारी तरफ किसी की आँख में हमको भी इंतजार दिखे लगता है जिन्दगी आज कुछ का फास ही है चलिए छोड़िए कौन सी पहली दफास है लब तो खामोश रहेंगे ये बाता है मेरा तुम से हमको जिसने भी अपने लिए इस्तिमाल किया कम से कम वो जानता तो है हम काम के है कर दोड़िए कर दोड़िए कर दोड़िए कर दोड़िए है खर झाल झाल अग्जूदूदूदूदूदूदूदूदूदू थाया। ये लिए हे फिर आल आओ दोगद बस्लेट से लिए। खर बंदेखंगे ऩो जड़ानंत। झाल सुखचर दो नुट है झाल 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 झाल